जो लोग इस वीडियो को देखने के बाद में चैनल को सबस्क्रेब नहीं करते हैं वो तीन दिन में गायब हो जाते हैं हेलो दोस्तों और होप आप सभी लोग ठीक होंगे तो आज मैं आपके लिए लिख आया हूँ एक रियर इंसीडेंट पर बेज्ड मोवी जिसका नाम है इडन ये एक रियर इंसीडेंट पर बेज्ड मोवी है तो आप अगर चैनल पर नहीं है और चैनल को सबस्रेब करके बल notification all कर लिजे मूवी की starting में एक कार की डिक्की में जे नाम की एक लड़की बंदी हुई थी उसके हाथ पिर और मुझ सब बंदावा था वो भागने की कोशिश कर रही थी लेकिन वो किड्नाप करने वाल आदमी बस सिगरेट पी रहा था और वो फिर उस डिक्की को वापिस बं करती थी या एबी उसे शाम को अब बार में चलने को कहती है और उसके पास बार में जाने के लिए एक फिक काईडी कार्ड भी था क्योंकि जे अभी भी आठा साल की नहीं हुई थी जे के पिदाव को पता था कि वो सिगरेट पेती है लेकिन वो उसके माम को नहीं बताते औ और यह सब उसके लिए एक नए एक्सपिरिंस था वहाँ पर दोनों शॉट्स लेते हैं इंट एन एबी की नजर एक चार्मिंग लड़के पर पड़ती है जो कि फायर फैडर के ड्रेस पेने वह था और उसके लिए ट्रिंग ओफर करता है जिसके बद दोनों में बाच्चि बीच में रोख देता है और उस जे को किस करना लगता है जे को पसंद नहीं आता और यह फायर फैटर उसकार से उतर कर पीछे वाली कार में बैटे किसे आदमी से बात करने के लिए जाता है जो कि जे को बड़ा जीब लगता है और उस लड़के की बहुत साइव लगता था वहां पर दो ऑफिसर पहले थे और उन्हें एक लड़की की डेट बोड मिली थी उस लड़की के पैर में एक ट्रिकर भी था और पुलिस इंवेस्टिकेशन आगे नहीं बढ़ पाए इसलिए बॉब वहां मुझे दोनों को माँ डालता है से फिर से जे पर आता ह जो कि अब एक ट्रक में बैठी हुई थी और वहां पर और भी कई सारी लड़की थी उसे नहीं पता था कि उसके साथ क्या होने वाला है ट्रक एक जगर आकर उपता है जहा एक आदमी उसे खीच कर भार निकलता है वो अब एक ऑपरेशन थेटर में थी जहां पर एक बुड में थी जहां पर और भी कई लड़किया बंक बैठ पर थी फिर वहां कुछ अलाउंसमेंट होता है और हम देखते हैं कि वहां एक दो नहीं बुल की कई सारी लड़किया है जिनकी उमर चोटी से लेकर बड़ी तक है और उन्हें भी यहां पर किड्ने पर के लाए गया है उ अब उसे कुछ दिन देता है इस मौल में डालने के लिए अब अगले दिन जे बाकी लड़कियों के साथ बातरूम में थी वो नाने जाती है जिसके बाद एक नर्स सभी लड़कियों को चेक कर रही थी और फिर उन्हें कुछ ड्रग दे जाता है सभी अपना लंच करती है और सभी लड़किया अपने अपने केट से खेल रही थी क्यूंकि उनके लाइफ में बस अब एक यह खुशी थी कुछ दिन बिटता है और एक दिन वोग नाम का आदमे कुछ लड़कियों को सेलेक्ट करके कही ले जाता है और उनमें जे को सेलेक्ट कह जाता है उसे एक वे और तो और उसे अपने क्लाइंट को सर्विस भी देना थी जो कि उसने कभी सोचा भी नहीं था और इसी रात को जे अपनी रूममेट प्रिंसिला के सामने फूट फूट करोने लगती है अब कुछ दिनों के बाद वाग उससे अकेले ही अपने जॉब के लिए ले ले जा र तब भी उसे वहाँ पर चिलाने की आवज आती है वो देखता है कि जॉन जमीन पर पढ़ा है और जे उसे चौट पहुचा कर भाग गयी थी जे ने जॉन के प्राइविट पार्ट को काट लिया था और उसका मूँ पूरा कून से लाल हो रहा था उसके कपड़क पूरे को पनिश्मन दे जाती है जिसमें उसे बांद कर एक बर्फ से बरहुए टब में डाल देते हैं और पूरी रात के लिए उसे ऐसे चोड़ देते हैं फिर बॉब वोन को उसकी इस हरकत के इंसल्ट करता है और एक तपड मार देता है अब हम देखते हैं कि एक साल बीटता जा देंकि यहाँ पर लाला नाम की एक खुब को यहां से गयाब कर दिया जाता है- फिर तब ही वहां से एक अदे में आता है और प्रिंसला को गसیट कर ले जाता है- शान के समय देखते हैं कि Jay यानकी एडन को फिर से अपने क्लाइंट्स को फिर से सिटी स्वेय करने के लिए बिजा जाता है लेकिन इस पार ये पार्टी बहुत बड़ी थी Jay की ड्रेस पे लगती और वो एक चाइनिज लड़की बन कर गई हुई थी और हम देखते हैं कि Jay अब एक साल में इस काम को करने में वर्फेक्ट होगे थी अब वाबस लोगते समय एडन वैन में अपने हिल्स को तोड़के चुपा लेती है एडन जब रूम में आती है तो देखते हैं कि पिंसरा कहीं नहीं दिख रहे थी शायद उसे भी मार कर फेक देवे होगा एडन रात को अपने चुपाई हुई सेंडल निकाल कर लाना पर अटेक कर दिती है और उससे अपने डेट की दी हुई रिंग वापस ले लिती है वहाँ पर गाड़्स आते हैं और रिंग चुडाते हैं फिरवन इडन को खीच कर दूसरे कमरे में ले जाता है और वो इडन से इंप्रेस हो गया था वो उसे पनिश्मेंट के रूप में इडन को अपने रिंग निकलने के ले बोलता है और ठीक इडन को मजबूरी में ऐसा करना पड़ता है वोक को लग रहा था कि इडन अपनी एज से ज़्यादा इस्टोंग है और इडन उसके सिंपती के लिए रोने लगती है और कहती है कि बाकी की लड़किया वोक के पीट पीछे उसे कुछ भी बोलती है कि वो बस या पर एक नोकर है इडन उसे फसाना चा रही थी लेकिन वो नहीं फसता अब कुछ दिनों के बाद इडन को बाकी लड़कों के साथ एक पार्टी में ले जा जाता है जहाँ पर उन्हें सर्विस देना थी पार्टी खतम होने के बाद वोन होस्टर से पेमेंट मांगता है और वोस्ट उसे कुछ पेसे काटने को कहता है दोनों में कहा सुनी होती है और वोग अपने गन से उसे डरा कर बाकी का पेमेंट ले लेता है रात के समय इडन टोलेट जाती है जहां से वो अपनी रिंग को निकलती है जो कि वॉग ने कहने पर उसने निकल ली थी जिसे दोकर वो वापस पहल लेती है क्योंकि इसी से उसे अपनी पुरानी लाइफ और पेरेंट के बारे में पता था देरे देरे एडन के लिए सब कुछ बदल रहा था वॉग उसे क्लाइट के पास न बीच कर खुद अपने गर ले जाता था जहांपर वो उससे सफ़े कर रहता है उसे वॉन के बचपन की फोटो मिलती है और साथ में वो आदमी भी था जिसने इडन यानि की जेव को फसाया था जहांपर सभी गर्स को रखा गया था वो एक बड़ा सा वेराऊस था और वहाँ पर उनसे प्रोस्टिशन के खाम करवाय जाता था लाना वो कस्टमर के कोस अटेंड करने की जॉब मिली थी लेकिन वॉग अब इडन को वो काम दे देता है जिससे की लाना गुसा होती है और सब समझ रहते हैं कि वो अब इडन के करीब आ रहा है इडन अपना काम बहुत अच्छे से करती है ताकि वो उसका विश्वास दीच सके और इदर हम देखते हैं कि बड़ाब एक सेमिनार में है अब दो हुमन ट्रैफिकिंग और ड्रग के ओपर इस पीच दे रहा है जिसके बाद में एक आफिसर उसे मिलता है जो की हुमन ट्रैफिकिंग पर ही काम करना था वो बब से उस केस के बारे में पूछता है जब दो पुलिस आफिसर को मार दिया गयता जो कि असल में बॉब नहीं किया था और वहाँ पर मिली उस लड़की के पेर में टेकर था जिससे कि असली गुनादार तक पोशे जा सकता था और ये सब सुनने के बाद में बॉब का समझ आ गया था कि अब उसके लिए मुश्टिल और बढ़ने वाली है यहाँ पर वाउग ईड़न को अपने साथ कहीं ले जाता है जहाँ पर बॉब उसका इंतजार कर रहा था वाउग की वें में से नो लाशे भी थी जिनेमों टिकाने लगानी के लाया था और इन में से एक लाने की लाश थी वो उसे बीच लेक में लाकर पाली में डाल देता है और एक बार फिर बाब बाब की इंसल्ट करता है जिससे गुस्से में आकर बाब को पीछे से अटेक करता है और माड डलता है और बाब के भी डेट परडी को अटिकाने लगा देता है अब कुछी दिन के बाद वोग एडन को एक अंजान घर ले जाता है जाके लोगों को पता था कि उन्होंने बॉप के साथ क्या किया है एडन को अब वाशन जा रहा था और वो अंदर जाकर दिखती है कि उस घर में एक छोटा सो आपरेशन थेडर था एडन को वाँ पर एक रूम के दर्वासा भी खुड़ा हुआ दिखता है जिसके अदर प्रिंसिला थी और वो अप्रेग्नेन्ट थी प्रिंसिला को वाँ पर कुछ महीनों पेले लाए गया था लेकिन एडन को नहीं पता चाल रहा था कि प्रिंसिला को यह से यहां पर क्यों रखा गया है जो प्रिंसिला चिलाने की होशिश करती है तो एडन उसे चुप रहने का केकर बार चली जाती है जहाँ पर सभी न्यूस देख रहे थे जिसमें बॉब के बनने की खबर थी लोटता समय एडन ड्राइव कर रही थी और गॉब उससे पूछता है कि क्या उसने घर में कुछ देखा और वो उसे बस उस ओपरेशन थीटर के बारे में ही बताती है वोग को फिर भी कुछ अजिब लग रहाता वो उसे कारोकरे को कहता है वो फिर वेंड से एक लड़की को निकाल कर इडन को उसे मारने को गिता है और इसा नहीं करने पर उसे खुछ को मारना होगा इडन के पस कोई और रास्ता नहीं था और इसलिए वो ट्रिगर दबा देती है लेकिन असल में उस गर में बुलेट से नहीं थी वोग बस इडन के वरोसे की जाज कर रहा था बॉब को मारने के बाद में सब कुछ बदल में था वो स्वेर हाउस का ध्यान अब वोग रखता है और वो अपने गाड्स को फ़निश्मेंट दे देता था वोग उस्वेर हाउस को कहीं ओर शिफ्ट कर रहा था क्योंकि पुलीस अब उन तक पोच सकती थी इडर इडन नर्स के पास जाती है जो कि उससे एक स्टोले जाउस पर ले जाती है जहाबा लड़कियों के पुराने सामान थे फिर सभी गर्स को ट्रक में भरके कहीं ले जाय जा रहा था लेकिन इस ट्रक में एडन नहीं थी वॉक कहता है कि इडन बहुत लगी है क्योंकि वो उन लड़क के साथ नहीं जा रही है बलकि वो वॉक के साथ है वॉगा ट्रक से ये सिलिवेट करना चाहता था लेकिन पहले वो बातू हम जाता है और यही मौका था इडन का कुछ कर देने का वाग जब बाप्थरूम में था तो इडन कीचेंसे कीले मारने का स्प्डै लाकर उसे वाग के ड्रग वाले पाइप में स्प्रे कर देती है और उसे पीने के बाद वाग बेहुश हो गया था फिर एडन अपने पेर का ट्रेकर काटती है और वॉक का केस लेकर माँ से कुछ इंगेशन को ले लेती है और वॉक की गाड़ी लेकर वो माँ से भाग जाती है लेकिन वो अपने घर नहीं जाती है वो पहले उस घर जाती है जहाँ पर प्रिंसला को कैद किया हुआ था और जि कार से जा रहे थे फिर इडन रास्ते में कार को रुकती है और पब्लिक फोन से अपना गर पर कॉल करती है इडन के पेरेंट्स उसकी आवास सुनके उसे पेचान जाते हैं जो कि उसका नजाने कब से इंतसार कर रहे थे फिर वो उसके असले नाम जैसो से पुकारते हैं और इ से यूएसे से किडिनेफ कर लिया गया था चौंग किम आज एक एक्टिविस्ट है और लिमन ट्राफिकिंग के अगेंस्ट काम करती है दोस्तों किम तो बज गई थी लेकिन बाकी लड़कियों के साथ में क्या हुआ हुआ सूचने वाली बात है और यह इंडिया और बाकी दे वीडियो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर और सबस्राइब करना ना भूलिया का चुकि मैं फिर आँगा एक और वीडियो को लेकर